Guys, I hope you are doing well. I am Sankitrathee, welcome to Tabletopper. हमने कल क्या टॉपिक करा था, बढ़िया बढ़िया से हमने वो टॉपिक करा। आज जो टॉपिक करने वाले, कल जो टॉपिक था वो क्या था, लैंड। लैंड का हमने क्या देखा था, एक इंट्रोडक्शन देखा था। आज जो हमारा टॉपिक रहने वाला वो है क्या, Land use. कि लैंड का यूज किस किस तरह के हो सकता है, Land use होता क्या है। देखिए, जब भी हम लैंड को किसी ना किसी पर्पज से अगर यूज कर रहे हैं, पर्पज कौन सा हो सकता है, एग्रीकल्चर भी हो सकता है, फॉरेस्ट्री भी, माइनिंग भी, हाउसेज हम बिल्ड कर रहे हैं वो भी हो सकता है, या फिर कहीं पे रोड बना रहे हैं, या फिर इंडस्ट्री सेटअप कर रहे हैं। इसको हम बोलते हैं लैंड का यूज करना। अगर हम लैंड को किसी ना किसी वेज में अगर यूज कर रहे हैं उसको बोलेंगे हम Land use. लैंड कितने प्रकार की हो रही है, देखिए प्रोटेक्टेड एरियाज है, एरियल व्यू है, कार्टोग्राफी है, एग्रीकल्चर के लिए यूज करें, Land use किस किस के लिए, ये स्केच मैप। देखिए लैंड जो हम यूज कर रहे हैं वो किस चीज के लिए हो सकती है, वो बहुत सारी चीजें के लिए हो सकती है। इसमें कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं आपको सिर्फ, जैसे कि हम एग्रीकल्चर के लिए मेनली लैंड यूज कर रहे हैं, ठीक। मैंने पिछली क्लास में बताया था कि अर्थ के ऊपर कितने परसेंट लैंड है, थर्टी परसेंट, और बाकी का सेवेंटी परसेंट क्या है, वाटर। तो उस थर्टी परसेंट के थर्टी परसेंट के अंदर से जो नाइन थर्टी परसेंट का भी थर्टी परसेंट अगर हम लेंगे तो उसके ऊपर क्या था, नाइन्टी परसेंट पॉपुलेशन क्या कर रही है, सर्वाइव कर रही है। क्यों कर रही है वो? क्योंकि उसकी जो क्लाइमेटिक कंडीशन है उस थर्टी परसेंट की, वो रहने लायक है। वहां पे ना तो कोई ज्यादा डेंस फॉरेस्ट है, ना फिर कोई डेजर्ट है, ना ही वहां पे फ्लड का जो ज्यादा खतरा रहता, ना तो हिली एरियाज है, ना ही फिर रेगिस्तान वगैरह है, ठीक। इसीलिए जो नाइन्टी परसेंट पॉपुलेशन है वो क्या करेगी, प्रेफर कर रही है कि ऐसी लैंड के ऊपर रहना पसंद कर रही है जो उनके लिए अच्छी है, लाइफस्टाइल के लिए काफ़ी अच्छी है। जो लैंड को यूज़ कर रहे हैं हम, कैसे कैसे यूज़ कर रहे हैं, काफ़ी एग्जाम्पल दे दिए मैंने आपको। जैसे कि एग्रीकल्चर के लिए हम उसके अंदर क्रॉप्स वगैरह ग्रो कर रहे हैं, या फिर फॉरेस्ट्री के लिए यूज़ कर रहे हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा फॉरेस्ट है, माइनिंग जैसे कि हम कोयला की खान है या फिर एल्यूमिनियम की खा खाने हैं, ये क्या कर रहे हैं हम माइनिंग के लिए यूज़ कर रहे हैं इनको, ठीक। हाउसेज बना लिए हमने, बहुत सारी बिल्डिंग्स डेवलप कर ली। रोड्स के लिए, रोड्स ऐसा तो नहीं कि पानी के ऊपर बन जाएंगे, लैंड के ऊपर ही रोड, रोड बनेंगे, तो उसके लिए यूज़ कर लिया हमने। इंडस्ट्रीज अगर सेटअप करनी है तो उसके लिए क्या हो गया, लैंड का ही यूज़ करेंगे हम, ठीक। तो Land use बहुत ज़्यादा वेज में हो रही है, ठीक। अब हम फैक्टर्स देखेंगे जो फिजिकल फैक्टर्स हैं जो इसको डिटरमाइन कर रहे हैं कि लैंड का हम यूज कैसे करेंगे, ठीक। देखिए अगर सोयल है, सोयल कहीं की ज़्यादा, अगर हमें हाउस, हाउस बिल्ड करना है, ठीक, और वहाँ पे वहाँ पर जो सोयल है, जो मिट्टी है, वो क्या है, दलदली मिट्टी है, मतलब उसके अंदर मॉइस्चर बहुत ज़्यादा, तो हम वहाँ पे हाउस डेवलप नहीं कर सकते। तो इसने डिटरमाइन किया ना कि आप यहाँ पे हाउस डेवलप नहीं कर सकते। अगर हमें कोई और काम करना होता है, देखिए क्लाइमेट है, ये किस तरीके से अफेक्ट करेगा कि हम उस लैंड को यूज़ करें या ना करें। देखिए, अगर कहीं पे बहुत ज़्यादा सूखा है, मान लीजिए डेजर्ट है, तो वहाँ पे क्या करेंगे हम, उस लैंड के ऊपर ना तो एग्रीकल्चर कर सकते ना फॉरेस्ट फॉरेस्ट ग्रो कर सकते। तो इस वजह से क्या हो रही है कि हमारी डिटरमाइन कर रही है जो फैक्टर्स हैं कौन कौन से, जैसे सोयल है, क्लाइमेट है, मिनरल्स है, वाटर की अवेलेबिलिटी है और ह्यूमन फैक्टर्स हैं। और ह्यूमन फैक्टर्स जैसे पॉपुलेशन और टेक्नोलॉजी। पॉपुलेशन और टेक्नोलॉजी ये क्या है, ह्यूमन फैक्टर्स। अगर एक जगह पर ज़्यादा पॉपुलेशन होगी तो वो क्या करेगी, उसके ऊपर लैंड के ऊपर क्या होगा, बर्डन ज़्यादा होगा। जैसे कि हमारी मेगा सिटीज़ हैं, जैसे दिल्ली ले लीजिए, मुंबई, कोलकाता, यहाँ पे क्या है कि पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा हाई है। अगर पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा हाई है तो इसकी डिटरमाइन करी ना क्या कि हम लैंड को यूज़ कैसे कर रहे हैं। अगर मान लीजिए हमने घर यहाँ पे इतने ज़्यादा गैप के अंदर बना लिए, ठीक, तो ये क्या हो रहा है कि लैंड का वेस्टेज भी हो रहा है। अगर हम ऐसे हाउसेज डेवलप करें एक के साथ एक, तो क्या करें हम उस लैंड को अच्छी तरीके से यूज़ करें। और पॉपुलेशन के लिए लैंड कौन सी यूज़ करनी चाहिए जो कि फर्टाइल नहीं है। अगर फर्टाइल लैंड है तो हमें उसको किस वे में यूज़ करना चाहिए, हमें उसको एग्रीकल्चर में यूज़ करना चाहिए। तो देखिए, अगर टेक्नोलॉजी हमारे पास है तो हम क्या कर सकते हैं, जैसे मल्टी स्टोरी पार्किंग भी क्रिएट कर सकते हैं, मॉल्स भी क्रिएट कर सकते हैं, जहाँ पे थोड़ी कॉम्पैक्टेड स्पेस के अंदर बहुत ज़्यादा हम क्या कर सकते हैं, पार्किंग भी लगा सकते हैं या फिर शॉप्स वगैरह क्रिएट कर सकते हैं। तो इस वजह से क्या हो रही है कि लैंड का यूज़ क्या कर रहा है, क्लियर। हमें क्या पता चल गया कि Land use हो क्या रहा, कैसे हो रहा है और उसका फैक्टर्स कौन कौन से अफेक्ट कर रहे हैं, ठीक। अब लैंड के क्लासिफिकेशन देख लेते हैं हम कितने प्रकार की होगी। लैंड की क्लासिफिकेशन होगी टू टाइप्स की, कौन कौन सी, प्राइवेट लैंड और कम्युनिटी लैंड। अब ये प्राइवेट लैंड कौन सी होगी, ये एक इंडिविजुअल की लैंड होगी। इंडिविजुअल मीन्स जैसे आपके पापा के नाम पे कुछ जमीन है, ठीक, तो वो आपके पापा की अपनी प्राइवेट प्रॉपर्टी है। इंडिविजुअल मीन्स व्यक्तिगत, किसी एक पर्सन से रिलेटेड है वो, या फिर दो पर्सन के रिलेटेड भी हो सकती है, लेकिन वो होगी किसके, एक कम्युनिटी, उस पर्सन के या जिसके नाम पे वो है उसी की यूज के लिए होगी वो, और कोई उसको यूज नहीं कर सकता विदाउट इसकी परमिशन, क्लियर। और जो कम्युनिटी लैंड है इसको क्या कर सकते हैं, एक कम्युनिटी के द्वारा ओन करी जाएगी, जो एक पूरी की पूरी कम्युनिटी है। मान लीजिए आप कहाँ पे रह रहे हैं, गांव में रह रहे हैं, तो जो प्राइवेट प्रॉपर्टी है उसका तो आपका पता चल गया कि कौन कौन सी है। अगर उसके अलावा कोई भी प्रॉपर्टी है जहाँ पे सारे क्या कर सकते हैं, घूम फिर सकते हैं, अपने गाय भैंस को चरा सकते हैं या फिर वहाँ से चारा लेके आ सकते हैं, वो लैंड मानी जाएगी कौन सी, कम्युनिटी लैंड की। इस कम्युनिटी लैंड को और किस नाम से जानते हैं, कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज। देखिए कैसे, आप पार्क में जा रहे हैं, वो आपका इंडिविजुअल का पार्क नहीं है, सिर्फ आपके लिए पार्क नहीं है, वो पूरी की पूरी किसके लिए है, कम्युनिटी के लिए है। जो भी लोग वहाँ पे रह रहे हैं उन सब के लिए वो पार्क है। हम उससे क्या क्या यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि फोडर कलेक्ट कर सकते हैं, फ्रूट्स कलेक्ट कर सकते हैं, नट्स कलेक्ट कर सकते हैं, मेडिसिनल हर्ब्स। देखिए अगर सिटी की बात करें तो मान लीजिए पार्क हो गया, कोई भी एक पार्क है, उसके अंदर मान लीजिए पेड़ पौधे पेड़ पौधे लगा रखे हैं, फ्रूट्स भी लग रहे हैं उसके अंदर, या फिर ऐसे प्लांट्स भी हैं जो मेडिसिनल के लिए यूज़ हो रहे हैं, तो हम वो उसके ऊपर अधिकार नहीं जगा जता सकते कि ये सिर्फ मेरी चीज़ है। जैसे आपके कॉपी आपके पेन है, आप उसको बोल सकते हो कि ये मेरा मेरा पेन है, मैं किसी को नहीं दूंगा। लेकिन अगर जो क्लास का ब्लैक बोर्ड है वो सबके लिए है, आप ये नहीं कहोगे कि इसके ऊपर सिर्फ मुझे मुझे पढ़ाया जाएगा, नहीं, वो सबके लिए है, ठीक। तो ऐसे रिसोर्सेज जो सबके लिए हैं या फिर ऐसी लैंड जो सबके लिए है उसको बोलते हैं कम्युनिटी लैंड। और रिसोर्सेज को क्या बोल देंगे? कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज, इसको बोल देते हैं सीपीआर। क्लियर? चलिए आज तक इतना ही। अगली वीडियो के अंदर हम क्या देखेंगे कि इसको हम कंजर्व कैसे कर रहे हैं, कंजर्व कैसे करेंगे लैंड को डिग्रेड होने से, और इस किस वजह से ये हमें प्रॉब्लम आ रही है कि हम इसको कंजर्व करना पड़ रहा है, ठीक। चलिए मिलते हैं फिर अगले लेक्चर में। Till then have a great day, enjoy करते रहिए, और आपका पीडीएफ यहाँ पे मिलेगी। Till then have a great day, जय हिंद।